सिर पर सेहरा, घोड़ी के आगे नाचते बाराती और वरमाला लेकर अपनी सखियों के साथ आती उनके सपनों की शहजादी। ये वो सीन है जो आजकल झांसी के साजेरा गांव के कुंवारे युवाओं की आंखों में सजने लगे हैं। हो भी क्यों ना, जिनके गांव में आज़ादी के 70 साल बाद भी बिजली ना पहुंची हो, उनका इस कदर खुश होना तो लाजमी है। तहसील मऊ रानीपुर की ग्राम पंचायत कटेरा देहात के साजेरा गांव में बिजली न होने के कारण कई युवकों की शादी नहीं हो पाई है। गांव में प्राथमिक विद्यालय तो है, लेकिन अभी तक बिजली नहीं पहुंची है। गांव के रहने वाले अजय सिंह बताते हैं कि गांव में कोई भी अपनी बेटी नहीं ब्याहना चाहता। लड़की वाले आते तो हैं, लेकिन अंधेरे में डूबा गांव देखकर वापस लौट जाते हैं। ऐसे में बिजली के खंभे लगने से जिन लोगों की शादी नहीं हो पाई थी, उनके अंदर उम्मीद की किरण जग गई है।
खंभे गड़ गए तो उम्मीद है कि बिजली आएगी।
उसके बाद क्या होगा?
तो बिजली आने के बाद लोग बागों की शादियां होंगी जो रुकी हुई हैं।
वहीं इस बारे में ग्राम पंचायत के वार्ड मेंबर कल्लू वर्मा कहते हैं कि बिजली न होने से बच्चों की पढ़ाई लिखाई और शादी संबंध पर भी असर पड़ता है।
और ये बुंदेलखंड का एक बदहाल गांव है जहां पे आज़ादी के बाद, यानी आज़ादी को 70 साल हो गए और बिजली आज तक नहीं आई। इस गांव में आज तक बिजली नहीं चली।
लोगों का कहना है कि बिजली के आने से गांव का विकास तो होगा ही, साथ ही अरसों से अपनी दुल्हन का इंतजार कर रहे युवाओं की शादी का सपना भी सच हो जाएगा।
साजेरा गांव में बिजली के खंभे लग चुके हैं। लोगों को अब उम्मीद है कि उनके बच्चे पढ़ेंगे, लिखेंगे और आगे बढ़ेंगे। इसके साथ ही कई कुंवारों में भी इस बात की उम्मीद जगी है कि अब उनकी शादी हो सकेगी। लक्ष्मी नारायण, ETV Bharat, Jhansi.